एमसीडी और पुलिस एनएच एट हाईवे हमें बहुत ज़्यादा परेशान करती है। दो हज़ार रुपये की रेडी का पाँच पाँच दस दस हज़ार रुपये का चालान किया जाता है,
दुकान के पैसे भी दे दिया गया और उसके बाद टेबल के नीचे से सात सौ रुपया भी चाहिए इनको।
लेकिन हमें इतना परेशान किया जाता है जिसकी कोई हद नहीं है।
इस वक्त मैं दिल्ली के जंतर मंतर पे हूँ और एक भाई तख्ती लिए यहाँ पर खड़े हैं। जी ट्वेंटी का बहाना बनाकर रेहड़ी पटरी उजाड़ना बंद करो, दिल्ली पुलिस पथ विक्रेताओं की सुरक्षा करे। क्या चाहते हैं आप लोग? क्या सुरक्षा क्यों नहीं हो रही आपकी? क्यों सुरक्षा नहीं हो रही आपकी?
सर, मैं दक्षिण दिल्ली नगर निगम रमेश राय टीबीसी सदस्य। दिल्ली के अंदर पचहत्तर हज़ार रेहड़ी पटरी वाले के सर्वे हुआ कानून के दायरे में। जब कानून के दायरे में 2014 में कानून बना, उसमें बोरे ऑफिशियल के एसीपी रैंक के सामने उसमें मीटिंग के अंदर थे, एमसीडी के कमिश्नर जी थे मीटिंग में, सारे बात ने बोले रेहड़ी पटरी वाले अपनी रोजगार कर सकते, कमा खा सकते। उसी कागजी तौर पर सारे काम दिल्ली में हुआ, सर्वे भी हुआ, सब कुछ मिला, वेंडी सर्टिफिकेट मिला।
ये वेंडिंग सर्टिफिकेट मिला, प्रधानमंत्री ने पीएम स्वनिधि के तहत लोन दिया दस हज़ार रुपये का, दस हज़ार भरने के बाद बीस हज़ार रुपये का, बीस हज़ार भरने के बाद पचास हज़ार रुपये का।
क्या होता है वेंडिंग सर्टिफिकेट, क्या होता है ये?
पचास का भी दे दिया हमको, पचास का भी मिल चुका है लोन जो है, मगर मेरा सारा सामान उठा ले गए।
और मेरे को बीस हज़ार का
अब मैं कहाँ से काम करूँ, पैसे ही नहीं मेरे पास।
ये लोन के पैसा कहाँ से कहाँ भरे, क्योंकि ये हमारे सारे वेंडर है, जैसे हमारे चुन करके
क्या काम करते हैं आप? क्या काम करते हैं?
मैं चाय पान लगाता हूँ, चाय की और पान की दुकान है मेरी।
अच्छा, आप क्या करते हैं?
हमारा ब्रेड पकौड़ा चाय की दुकान है सर,
मेरे खाने की दुकान है सर, राजमा चावल, कढ़ी चावल, सब्जी रोटी।
तो आपको हटा दिया गया वहाँ से?
तो सर हमें एयरपोर्ट के पास रेडी लगाते हैं, एमसीडी और पुलिस एनएच एट हाईवे हमें बहुत ज़्यादा परेशान करती है। पुलिस इतना परेशान नहीं करती, लेकिन जितना एमसीडी परेशान करती है। एमसीडी के साथ पुलिस अधिकारी आते, पुलिस के सामने रेडी उठा के ले जाती है एमसीडी। दो हज़ार रुपये की रेडी का पाँच पाँच दस दस हज़ार रुपये का चालान किया जाता है। और जो हमारे जो हमें लोन मिला है L O R M C D की तरफ से वो मिला है, वो कहने का मतलब ये है दस हज़ार रुपये का लोन मिला है। जब हम दस हज़ार रुपये का एम प्रधानमंत्री जी ने हमें लोन दिया है, तो जब दो हज़ार रुपये की रेडी का आठ आठ दस पाँच पाँच हज़ार रुपये चालान हो जाता है, तो हम कहाँ से भरेंगे, कहाँ से रोज़गार कर पाएंगे? सर हमारे को वेंडिंग सर्टिफिकेट मिल चुका है, दो हज़ार चौदह के तहत कानून पास है रेहड़ी पटरी का, लेकिन वो आज तक लागू नहीं हुआ है। तो प्रधानमंत्री जी से सवैध निवेदन है कि उस कानून को जल्द से जल्द लागू किया जाए। प्रधानमंत्री जी कहते हैं कि देश का जवान पकौड़ा तले, पकौड़ा क्या वो अपने घर में तलेगा? जब रोड पे, रेहड़ी पे, पटरी पे कहीं उसे जगह ही नहीं मिलेगी रोजगार करने के लिए, तो वो रोजगार कहाँ से कर सक, कर सकेगा? प्रधानमंत्री कहता है आत्मनिर्भर भारत बने, आत्मनिर्भर भारत कहाँ से बनेगा जब रेहड़ी पटरी वाला रोजगार ही नहीं कर पाएगा? चाचा का हमारे का सिलेंडर उठा के ले गए, अट्ठाईस सौ रुपये सिलेंडर की मार्केट कीमत है।
सिलेंडर उठा के ले गए थे मेरा।
इनको चार दिन तक एमसीडी वालों ने गुमराह किया। उसके बाद मैं इनका सिलेंडर छुड़वाने के लिए चार पांच लोगों को लेके गया, बयालीस सौ रुपये का चालान कर दिया, पैंतीस सौ रुपये का चालान नगद दिया और गेट के बाहर निकलने के सात सौ रुपये अंदर से नीचे टेबल के नीचे से ले लिए, सिर्फ एंट्री फीस।
फिर अंदर से दिया, ले लिया।
चलान के पैसे भी दे दिया गया और उसके बाद टेबल के नीचे से सात सौ रुपया भी चाहिए इनको।
जो आउट गेट के लिए इस कौन से कानून एमसीडी,
किसने लिए, किसने लिए, किसने लिए?
एमसीडी, एमसीडी
एमसीडी इंस्पेक्टर कौन सा सावधान में लिखा है?
अनिल यादव नाम है सर, नजफगढ़ जोन में अनिल यादव नाम है एमसीडी इंस्पेक्टर का।
जब आपको चलान के पैसे दे दिया गया तो टेबल के नीचे से पैसा लिया जाता है आउट गेट के लिए। बताइए इस भारत में अन्याय है कि नहीं अन्याय है? तो सर मैं कहना चाहता हूँ कि जब आज हमारा प्रदर्शन था दिल्ली पुलिस कमिश्नर से हमारी बात मान लिया है तो सारे डीसीपी के मेल करे से दिल्ली में जिनके जिनके जो सीओपी मिल गया है का उनको परेशान नहीं किया जाए। तो आज लेटर में लिख के
और सर जब जब हमारी मीटिंग होती है तो एसीपी डीसीपी के साथ ही होती है। टाउन वेंडिंग कमेटी की जब मीटिंग होती है एमसीडी ऑफिस में, तो हमारी जो टीवीसी मेंबर है, जितने भी नजफगढ़ जोन के चुने हुए रेहड़ी पटरी के टीवीसी मेंबर हैं ये, तो जब जब हमारी मीटिंग होती है तो एसीपी डीसीपी के साथ ही होते हैं। लेकिन कमिश्नर साहब कहते हैं कि एसीपी डीसी को मेल करेंगे, उनसे बातचीत करेंगे, समझ में नहीं आता। जब उनको ये बात पता है कि इनको वेंडिंग सर्टिफिकेट मिल चुका है, ये हमने तो अपने घर पे छापा नहीं, इसका सिग्नेचर लगा हुआ है, दिल्ली दक्षिण नगर निगम लिखा हुआ है, ये बना हुआ है, तो ये आज तक लागू क्यों नहीं होता?
इसके बाद स्कैन करेगा पूरा एड्रेस आ जाएगा, पूरा एड्रेस।
2014 का कानून है, इसमें हमारी तो कोई बात नहीं है, लेकिन हमें इतना परेशान किया जाता है जिसकी कोई हद नहीं है।
तो सर मैं कहना चाहता हूँ आज हमारी प्रदर्शन जंतर मंतर के ऊपर था दिल्ली पुलिस के खिलाफ, मगर दिल्ली पुलिस जी को अधिकारी को काम है इनको मेल करना, थाना को देना, सबको देना, जिनकी सीओपी मिल गया इनको परेशान नहीं किया जाए। तो आज कमिश्नर जी ने मान लिया गया आज के बाद नहीं परेशान किया जाएगा, मगर हम इसके भी इंतज़ार करेंगे, वेट करेंगे। हमारे एमसीडी ने civiccenter के अंदर वो भी ने हमें लेटर दिया आज का हमारा एमसीडी नहीं परेशान, मगर जब जब आफत आता है एमसीडी के ऊपर तो दिल्ली पुलिस लेके चलते हैं। आप बताइए सर, अगर 32 किलो लक्कड़ वाला ठेली है का आप उनके 8000 चलान कर दीजिएगा तो बेइंसाफ़ी है कि नहीं है? 2 रुपये 3 रुपये किलो लक्कड़ के रेट नहीं आएगा रेड़ी का, मगर एक पैसे वाले का 20 लाख के अगर गाड़ी एमसीडी उठा के ले जाते हैं तो उनको 2000 रुपया चलान करके छोड़ देते हैं। तो सबसे ज़्यादा अमीर रेहड़ी पटरी वाला है। बस शुरू से गरीब मार आता आ रहा है सर, आज गरीब मार कर रहे हैं मगर अब हम सब अत्याचार नहीं सहेंगे, क्योंकि यहाँ नहीं तो कहीं और हम चलेंगे, हमारा चलते ही रहेंगे।
आप देख रहे हैं Saugandh TV, सौगंध वतन की।